हेलो फ्रेंड, मैं रेखा Meher Garden से आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप बहुत अच्छे होंगे और गार्डनिंग में मस्त होंगे। और क्या कहूँ दोस्तों, दो तीन महीने पहले मैंने कमल के जो प्लांट हैं उसकी सीड्स को ग्रो किया था और दो तीन महीने से ये ऐसे ही पानी में डले रहने दिए क्योंकि इनका ग्रोथिंग पीरियड नहीं था तो मैंने इनको मिट्टी में ट्रांसफ़र नहीं किया है। तीन महीने से ये प्लांट ऐसे ही पानी में आ, मैं रखे रही हूँ और पानी इसका टाइम टाइम पर चेंज करती रही हूँ। तो दोस्तों अब ये टाइम आ गया है, इनका ग्रोथिंग पीरियड है। देखेंगे आप कि इसमें से जड़ें भी निकल आई हैं, रूट्स अच्छे से ओपन हो गई हैं और अब ये मिट्टी में जाने के लिए रेडी है। तो अब मैंने सोचा कि चलो इनको भी ट्रांसफ़र कर देती हूँ क्योंकि दोस्तों ये पानी में ज़्यादा दिन नहीं रहेंगे, ज़्यादा दिन रहेंगे तो इनकी ग्रोथ नहीं बढ़ेगी। तो बहुत ही छोटे छोटे से हो गए हैं। तो चलिए आज मैं आपको बताऊंगी कि मैं इसको कैसे अपने गार्डन में लगाती हूँ, कौन सी मिट्टी और कौन से पॉट में लगाती हूँ। यहाँ पे मैंने दो छोटे छोटे से पॉट लिए हैं दोस्तों, आप चेक करेंगे इसमें होल नहीं होना चाहिए। पॉट में आपको होल नहीं करना है। अपनी अपने जो भी जिस भी चीज़ में आप बड़ा टब भी ले सकते हैं या आप छोटे टब या बाल्टी कुछ कोई भी चीज़ ले सकते हैं। और इसके लिए मैं कौन सी मिट्टी तैयार करूँगी, इसके लिए मैंने रेत ली है और रेत मैंने ट्वेंटी परसेंट ली है और फोर्टी परसेंट मैंने दोस्तों सॉइल ली है और ट्वेंटी परसेंट मैंने ये खाद ली है। तो आपको मिट्टी ज़्यादा लेनी है, रेत ट्वेंटी परसेंट ही लेनी है और थोड़ा सा मैंने फंजीसाइड डाला है। आपके पास अच्छे से फंजीसाइड डाल दीजिएगा, मेरे पास ख़त्म हो गया तो मैंने अभी इतना ही डाला है और नीम खली को ऐड किया है। दोस्तों फंजीसाइड नहीं है तो हल्दी डाल दीजिए, हल्दी का भी ये अच्छा काम करता है फंजीसाइड। तो दोस्तों इस तरह से मुझे ये सॉइल मिक्सचर रेडी कर लिया है मैंने। और मिट्टी आप ज़्यादा लें और रेत थोड़ी सी कम लें क्योंकि दोस्तों वेल ड्रेन सॉइल नहीं बनानी है, पर थोड़ी रेतीली और थोड़ी सी चिकनी मिट्टी में, जैसे आपको पता है कि तालाबों में चिकनी मिट्टी होती है, उसमें ये प्लांट बहुत अच्छे से ग्रो होते हैं। तो धीरे धीरे करके मैंने ये इसमें भर लिया है और आप देखेंगे अब आपको पानी लग डाल देना है। पानी एक बार अच्छे से भर दीजिए, ऊपर तक भर जाए, कोई दिक्कत नहीं होती है क्योंकि दो, दोस्तों इसको ये पानी बाहर इसका पानी नहीं निकलेगा। तो एक बार अच्छे से इसको पानी डाल दिया है। अब आप धीरे धीरे करके इसमें छोटा सा होल बनाएं और ज़्यादा गहरा ना दबाएं, थोड़ा सा ही होल करें और बस इस तरह से आपको अपने जो कमल के सीड हैं उसको रख देना है।
दोस्तों, बहुत सुंदर समर में इसकी बहुत अच्छे से ग्रोथ होती है, फूल भी खिलते हैं। थोड़ा फूल खिलने के लिए दोस्तों कम से कम एक डेढ़ साल का प्लांट हो जाए तभी आपके गार्डन में कमल के फूल खिलेंगे। लोटस बहुत ही आसानी से सीड से ग्रो हो जाता है दोस्तों। तो इसको आप, इसकी रूट्स भी आती हैं नर्सरी में मिल जाए शायद, या कहीं तालाब से मिले आपको, तो आप इसकी रूट भी ला सकते हैं। कंद टाइप के होते हैं, जैसे कि आप बल्ब होते हैं, ऐसे ही लोटस के भी बल्ब होते हैं जिसको आप निकाल के लगा सकते हैं। तो इस तरह से मैंने दो दो तीन तीन मेरे टोटल छः प्लांट थे तो मैं छः ही लगा दिए हूँ दोस्तों इस तरह से। अब आप देखेंगे, आप कह रहे होंगे कि इसमें पानी कहाँ है, आप कैसे करेंगे इसको पानी इस, क्योंकि ये पानी में ग्रो होता है तो अभी तो मैंने मिट्टी में ही लगाया है। तो दोस्तों वेट करिए, मैं आपको बताती हूँ कि मैं क्या करने वाली हूँ। ये मैंने बड़ा सा टब लिया है और ये कम से कम बीस लीटर का होगा दोस्तों। तो इस तरह से मैंने टब लिया है और टब में मैं इनको इस तरह रख दूँगी। इस तरह रखने से टब की सफाई अच्छे से कर की जा सकती है। डायरेक्ट टब में लगाते हैं तो सफाई होना बहुत मुश्किल होता है। जब भी मन करे तो आप अपने पॉट को हटा के अपने टब की सफाई कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने अपने lotusplant को रिपोर्ट कर लिया है दोस्तों। अब मैं इसमें एकदम से पानी भर दूंगी। इसका पानी आपको टाइम टाइम पे चेंज करते रहना है। अगर आप हो सके तो इसमें मछली भी डाल दें तो मच्छर पैदा नहीं होंगे और मछलियाँ को भी खूब एंजॉय करेंगे। तो अगर मछली डाल देंगे तो मच्छर नहीं होंगे दोस्तों। और दोस्तों टाइम टाइम पर इसका पानी ज़रूर आप चेंज करते रहें, जिससे कि मच्छर भी पैदा ना हो और आपके प्लांट को साफ़ सुथरा पानी मिलता रहे। तो इस तरह से मैंने दोस्तों अपने lotusplant की रिपोर्टिंग कर ली है। अगर आपने भी लगाना है तो ये टाइम है, आप अपने गार्डन में लोटस ऐड कर सकते हो। लाइक ज़रूर करना।